आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे इस बात के एक खास ख़बर के शहवाद के एक विद्याले में सच्छकों की बड़ी लापरवाही सामने आए है जिसमें एक बच्ची खौलते पानी में चावन डालने गए पानी मासूम के उपर गिरने से वह बुरी तरह जुलस गए ये दिल करा देनी वाली खबर हरदोई से सामने आ रही है जिन बच्चों को स्कूल में सिक्षा देनी चाहिए उनसे मिड़े मिल का भोजन बनवाय जा रहा है स्कूल में बच्चे भोजन बनाते हैं स्कूल में बच्चे भोजन बनाते समय एक मासूम चात्रा के उपर खौलता पारी गिरने से वह बुरी तरह जुलस गए देखिए हमारी एक खास रिपोट शहबाद विकास खंड के हासुआ प्रात्मिक स्कूल में बच्चे भोजन बनाते समय नौवर्षी एक शात्रा बुरी तरह जुलस गई परिचनों को सूचना मिलने पर वह मासूम को आननफानन में सिच्च सी शहबाद ले गए जहाँ पर डॉक्टर ने प्रात्मिक उप्चार के बाद शात्रा को गंबीर हालत में देखते हुए जिला स्पताल रिफर कर दिया शहबाद थाराशेत्र के अंतरगत हसुआ प्रात्मिक विद्याले में नौवर्षी छात्रा शुभा पुत्री राम रहिस पढ़ने गई थी दुपैर स्कूल में मिड्डे मिल का भोजन बन रहा था जिसमें स्कूल के अध्यापक ने चात्रा से कहा कि भगोने में चावल डाल दीजे इस दोरान मासूम छात्रा खौलते पानी में चावल डालने गई तो अचानक खौलता पानी गिनने सिवा बुरी तरह चुलस गई परिजनों को जानकारी होने पर वा इलाज के लिए सियच सी शाहबाद ले गए जहां प्रात्निक उप्चार के बाद चिकसक ने गंभीर हालत में जुला अस्पताल रेफर कर दिया सवाल ये उठता है कि जब शाशन की ओर से प्रतेक विद्ध्याले में मिड्य मिल बनाने के लिए रसोया रखी गई हैं तो बच्चों से खाना बणवाने का क्या काम है इस बहुत सी अंदाज लगाया जा सकता है कि जिले में ना जाने कितने विद्याले होंगे जहां खाना बच्चों से बनवाया जाता है जब कोई घटना हो जाती है तो प्रिशाशनी कमला सो कर जाकता है हाला कि अगर इन मामलों में जिम्मेदार आचक नरेक्षन कर सम्मंदित पर कारिवाही करें तो ऐसे कोई भी मामले सामने नहीं आएंगे और ना जिम्मेदारों की लापरवाही से मासूम बच्चों के साथ इस तरह के कोई हाथ से होंगे क्लास में पढ़ती हो है कौँ से गाउ की न्यासियों है कल इसकूल किस गाउ में में है हSON में किया नाम है आपका जाम रही इके व्याम में निवासीय का इसधान कि बच्ची जो भुलसी हुई ए क्या मामला है मेरी बच्ची को अध्यापकों ने कहा कि खाना बनाओ तो वो चावल लान ने गई तो भगवना पूरा लौट गया फिर उन्होंने कहा कि इसकी इलाज कराओ इलाज के लिए पैसे भी नहीं दे रहे किस स्कूल में पढ़ती है याद कितने समय की बात है ये समय लगवक बारा वजे का आए इसके बाद आप अस्पताल आए है यहां क्या डक्टूर ने बताया अस्पताल में आए तो रिफर किया अर्दोई के लिए अधर के लिए एक चात्रा जुलसी हुई आई थी क्या मामला था पुरा का एक स्ट्राइए है लगवक उमर उसकी दस साल पे आसपास लग रही थी और वह पैर में और कमर में मामूली सा कुछ आ गرंपानी से जुलसी ती उसका बातमी वुक्तार दर्नकवार्ट से जला स्पिताल बदमबॉर्ड पेवर करती है